नमस्कार, हिंदी आचारे चैनल पर आपको स्वागत आए बच्चो नित्य पूलिंग और नित्य पूलिंग शब्दों को हम जानेंगे तो बच्चो जैसे कि आप जानते हो दो लिंग होते हैं पूलिंग और स्थी लिंग लेकिन कुछ ऐसे شब्द भी होते हैं चीजों के नाम या मतलब पशुओं के नाम कीडे मकौडों के नाम भी इस तरह से हमने बना रखे हैं कि उनको हम मानते हैं कि वह पूलिंग ही है और हमेशा पूलिंग ही रहेंगे उनको हम नित्य पूलिंग कहते हैं और कुछ ऐसी भी चीजों के नाम होते हैं जिनको हम नित् खा रहा है लिखा, खा रही है नहीं लिखा इस बाक्य में, तो ऐसा क्यों है, क्योंकि हम पशु को पूलिंग की तरह मानते हैं, इसलिए हम इस तरह के शब्द जिसमें पूलिंग की तरह माना जाता है, उन्हें नित्य पूलिंग शब्द कहते हैं, तो इसका स्थ्रीलिंग ब नाम है, इसे हम नित्य पूलिंग की शब्द कहेंगे, क्यों कि इसको हम पूलिंग ही मानते हैं, कि जब हम खर्गोष की बात कर रहे हैं, तब हम पूलिंग की बात कर रहे हैं, दर खर्गोष की ही बात की जा रही है, तो इसका अगर स्ट्रीलिंग लिखना होगा, तब हम माद खरगोश लिखेंगे इसी तरह से भेडिया है तो भेडिया है तो हम इसे नित्य पुलिंग शब्द मानते हैं तो इसका स्रीलिंग बनाएंगे मादा भेडिया इसी तरह से चीता चीता बहुत तेज दोड़ता है तो जब हम चीता की बात कर रहे हैं तो इसका वर्थ है कि हम न कि यह नित्य पूलिंग शब्द हमने जाना और इसका जब हम स्ट्रिलिंग लिखेंगे तो मादा खटमल होगा आगे देखेंगे कववा काए काए कर रहा है तो यानि कि कववा जो है क्या होगा? कववा का स्ट्रिलिंग क्या होगा? कोयल बिल्कुल भी नहीं होगी कव्वा का जो स्त्रेलिंग है वह कोयल बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि कव्वा एक अलग पक्षी है और कोयल जो है वह एक अलग पक्षी है बच्चों ये इसमें अधिकतर जो विद्यारती होते हैं बहुत ज़ता पूलिंग शब्द है तो इसका स्ट्रीलिंग बनाएंगे तब हम मादा मच्र कहेंगे मच्री नहीं कहेंगे अब उल्लू देखेंगे उल्लू पूरी रात जागता रहता है अर्थात उल्लू शब्द एक नित्य पूलिंग शब्द है तो इसका स्ट्रीलिंग क्या होगा माद भीक्षू तो बच्चों समझ में आगए आपको कि नित्यपूलिंग शब्द ऐसे शब्द होते हैं यह जीजों के acting नम भी हो सकते हैं यह इस तरह some नाम होते हैं चीजों के या पशुओं के इस तरह की संग्याई ये होती हैं जो कि हम माना जाता है कि ये हमेशा पूलिंग की ही बात की जा रही है हम मच्छर की बात कर रहे हैं हम चीता की बात कर रहे हैं तो हम मान लिया जाएगा कि हम नर चीता की ही बात कर रहे हैं तो नित् करते हैं तो मान लिया जाता है कि हम उस जार की स्ट्रीलिंग की ही बात कर रहे हैं तो इस तरह से अभी जैसे मैंने आपको समझाया कि कवा का स्ट्रीलिंग कोयल नहीं होता है कवा एक अलग बक्षी है कोयल एक अलग बक्षी है जब हम कोयल की बात कर रहे हैं कोयल गा रही है क कोयल का अब यहां पर हमने कोयल को स्ट्रीलिंग ही मान रखा है तो कोयल एक नित्य स्ट्रीलिंग शब्द है तो जब कोयल एक नित्य स्ट्रीलिंग शब्द है तो उसका जब हम पूलिंग बनाएंगे तो वह नर कोयल होगा इसी तरह से मैना तो मैना का क्या होगा मैना को हम ए अधिकतर मैना मान लिया जाता है लेकिन वास्तम में तोता का स्रीलिंग मैना नहीं है, मैना एक अलग पक्षी है उसका भी नर होता है और मैना से हम मान लेते हैं कि यह नित्य स्रीलिंग शब्द होने से कि मैना उड़ रही है तो यानि कि हम स्रीलिंग मैना की बात कर रहे हैं तो इसका जब पुलिंग बनाया जाएगा तो नर्मेना लिखेंगे हम, इसी तरह से मखी, मखी भिन भिना रही है, तो उसे क्या आज पता चलता है कि मखी खाने के ओपर बैठी हुई है, तो यानि कि मखी को हम मान लेते हैं, कि यह एक नित्य स्ट्रीलिंग शब्द है, तो हम मखी केस हम स्ट्रीलिंग की ही बात कर रही है, और इसका अगर हमें लिंग बदलना होगा, तब हम नर्मखी बोलेंगे, इसी तरह से जू है, मैंने पवन के सिर पर बहुत सारी जू रेंगती हुई देखी, अर्था जू नित्य स्ट्रीलिंग शब्द है, तो इसका होगा इ बनाएंगे तो नर्जों कहेंगे, गिलहरी को भी देखेंगे, ऐसे गिलहरी है, गिलहरी पेड के उपर चड़ रही है, तो गिलहरी बहुत तेज भागती है, तो क्या होगा, तो गिलहरी यहाँ पर हम नित्य स्ट्रीलिंग की बात कर रही है, तो इसका लिंग बदलेंगे तब हम नर्मकडी लिखेंगे, इसी तरह से बुलबुल को भी स्रीलिंग ही माना जाता है, बुलबुल गाती है, तो बुलबुल पक्षी जो है, वह नित्य स्रीलिंग यह शब्द है, इसका लिंग बदलेंगे तो नर्बुलबुल हो जाएगा, इसी तरह से लोमडी है, भी शब्दों होते हैं जो जीवों के भी नाम हो सकते हैं और चीजों के भी नाम हो सकते हैं, उनको हम हमेशा ही पूलिंग या स्रीलिंग ही मानते हैं, तो इस तरह के शब्दों को हम नित्य पूलिंग या नित्य स्रीलिंग शब्द ही मानेंगे, लेकिन जब हम जीवों की बा ही ठालया और एक और चीज टो यंग बदलने पर श्तृत्य पड़ा रहेगा इससी तरह से क्यूंकि उसका जुन बनाना पड़ेगा हम इसका जब हम लिंक बदलेंगे तो बनेगा मादा तोता, तो मैना तोता का स्री लिंग बिल्कुल नहीं है, मैना एक अलग पक्षी है और तोता को नित्य स्री लिंग माना जाता है, और तोता को नित्य पूलिंग माना जाता है, इस वज़े से जाधा तर कन्फ्यूजन होती है तो आशकरती हूँ आपको बहुत सारी नई चीज़े इस वीडियो के माधिम से आपको मिली होंगी पूरा वीडियो आपने देखा आपका बहुत-बहुत धन्यवाद मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए हिंदी आज जा रहे हैं